On the 18th of August 2022, the Chief Minister of Maharashtra Mr. Eknath Shinde has announced that Dahi Handi will be recognized under the sports category in Maharashtra. And the Govinda will get job under sports category. अब हम आपको इसको हिंदी में समझाते हैं। The 18th of August 2022 को महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे जी ने यह घोषणा की कि महाराष्ट्र में दही हांडी को क्रिकेट और फुटबॉल की तरह एक खेल की कैटेगरी में रखा जाएगा।
तथा जो गोविंदा बहुत अच्छा खेलते हैं, उन्हें स्पोर्ट्स कैटेगरी में गवर्नमेंट की जॉब मिलेगी। क्या आपको पता है, किसी समय क्रिकेट और फुटबॉल भी दही हंडी की तरह अनऑर्गेनाइज स्पोर्ट्स हुआ करते थे। परंतु एकनाथ शिंदे जी की तरह ही किसी ने डिसीजन लेकर इन्हें ऑर्गेनाइज करने की शुरुआत करी। हो सकता है आज से 20 से 25 साल बाद दही हांडी ओलंपिक स्पोर्ट्स में भी शामिल हो जाएं।
तो आज हमने सीखा, रिकॉग्नाइज्ड का मतलब मान्यता देना होता है, अनाउंस्ड का मतलब घोषणा करना होता है, कैटेगरी का मतलब श्रेणी या वर्ग होता है। तो दोस्तों, आपने जानकारी प्राप्त करने के साथ साथ अंग्रेजी का अपना ज्ञान भी बढ़ा लिया है।
इस वीडियो को तीन बार देखिए और निश्चिंत हो जाए, कुछ अंग्रेजी के शब्द और व्याकरण आपके दिमाग में बैठ गए हैं। इसी प्रकार अगर आपके दिमाग में 800 अंग्रेजी के शब्द बैठ जाते हैं तो आप ठीक ठाक अंग्रेजी बोल भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं। इस तरह खेल खेल में अंग्रेजी सीखने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें www.11minutesdaily.com।